Hello students, myself jeetendra shukla. आज हम बात करेंगे Conductance of electrolytic solution. पहले तो समझते हैं कि कंडक्टेंस होता क्या है। देखिएगा, एक्चुअली कंडक्टर की अगर मैं बात करता हूं तो कंडक्टर दो तरह के हो सकते हैं फिजिक्स के हिसाब से देखा जाए तो। ऐसा एक को कहा करते हैं मेटेलिक कंडक्टर। मेटेलिक माने क्या होता है, जो वायर हमारे घर के में वायरिंग के लिए लगाया जाता है, मेटेलिक कंडक्टर। इसको एक और नाम देते हैं क्या, क्योंकि मेटेलिक कंडक्टर में electrons are the conductor of electricity, इसीलिए इसको इलेक्ट्रॉनिक कंडक्टर के नाम से भी जाना जाता है। बस का कंडक्टर भी हुआ करता है ये, लेकिन ये मेटेलिक कंडक्टर है, वायर which conduct electricity. और एक दूसरा क्या होता है, इलेक्ट्रोलिटिक कंडक्टर। चलिए देखिएगा, इलेक्ट्रोलिटिक कंडक्टर, इसको आयोनिक कंडक्टर भी कहते हैं। क्यों सर, क्यों कहते हैं आयोनिक कंडक्टर? यहाँ पर ion are the charge carrier. जैसे आप समझिएगा, यहाँ पर अगर मैं सोडियम क्लोराइड का सोल्यूशन रख देता हूँ तो सोडियम क्लोराइड पानी में जाने के बाद NaCl aqueous बन जाता है, Na plus aqueous और Cl minus aqueous. These are Cl minus, so these are free mobile ions. NaCl ये सॉलिड स्टेट में था, पानी में जाने के बाद ये क्या बन गया सर, होता है फ्री मोबाइल आयंस। तो जो आयोनिक कंडक्टर होते हैं, ions are the carrier of current, लेकिन मेटेलिक वायर जो होता है इसमें electrons, free mobile electrons are the conductor of electricity. तो चलिए देखते हैं कि मेटेलिक कंडक्टर और इलेक्ट्रोलिटिक कंडक्टर में बेसिक डिफरेंस क्या है, समझने की कोशिश करेंगे। नंबर 1 डिफरेंस समझने की कोशिश करते हैं, ये क्या कि electrons are the charge, electrons are, ये क्या होते हैं, they are charge carrier. यहाँ पर इलेक्ट्रॉन चार्ज को कैरी करते हैं वन प्लेस टू अनदर, है ना, इलेक्ट्रॉन्स are charge carrier. और यहाँ क्या होते हैं, यहाँ पर मैं लिखने की कोशिश करता हूँ, आयंस are charge carrier. एक स्थान से वहाँ चार्ज को लेकर जाना है तो कौन लेकर जाएगा यार, यस आयंस जाएंगे। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात इसमें, जैसे वायर में करंट जा रहा है लेकिन वायर के इंटरनल स्ट्रक्चर में कोई चेंज नहीं होगा, है ना। वायर सालों साल हमारे घर में लगा रहता है, कोई चेंज नहीं होता है। सो क्या होगा, नो केमिकल चेंज। देखेंगे यहाँ पर जब करंट कैरी करता है कोई इलेक्ट्रॉन तो उसके इंटरनल स्ट्रक्चर में कोई केमिकल चेंज नहीं होता है, लेकिन यहाँ क्या होता है, है ना, केमिकल चेंज होता है, डिपोजिशन एंड डिसोसिएशन होता है। क्या हो जाता है यार, यस, तो यहाँ पर लिख लेंगे एक लाइन में, केमिकल चेंज टेक प्लेस, ये ध्यान रखना है। एक सबसे इंपॉर्टेंट बात उसको मैं ध्यान रखूंगा, क्या ध्यान रखता है, metallic conductance decrease with increase in temperature. तो ध्यान रखेंगे इसका जो कंडक्टेंस है, कंडक्टेंस का हिंदी मतलब क्या होता है देखिएगा, that is the ease of flow of electricity. ध्यान रखेंगे Conductance को यहाँ पर अलग से लिख लीजिएगा। Conductance है तो क्या लिखेंगे, ease of flow of electricity, that is called conductance. यहाँ पर लिखा हुआ है, इसको आप लिख लेंगे। चलिए ठीक है, तो Conductance है यहाँ पर inversely proportional to temperature, temperature है। लेकिन आयोनिक में क्या होता है, आयंस में जब हम गर्म करते हैं तो आयन का एक्सटेंट ऑफ डिसोसिएशन, ये जो डिसोसिएट हो रहा है ना Na plus और Cl minus में, इसका डिसोसिएशन ज़्यादा हो जाता है। तो यहाँ पर आप ऐसे लिख सकते हैं, इसको हम रेजिस्टेंस के हिसाब से भी लिख सकते थे, conductance is directly proportional to temperature. अब एक चीज और समझने की कोशिश करते हैं, that is the factor affecting the metallic and electrolytic conductance. Nature and structure of metal. किसी मेटल का स्ट्रक्चर कैसा है, मतलब उसमें नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं और उस इलेक्ट्रॉन का डिस्टेंस उसके न्यूक्लियस से कितना दूरी पर है, उसके हिसाब से वो फ्री हो पाएगा। Number of valence electron, valence electron माने क्या होता है, आउटर मोस्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, तो उसके हिसाब से जितने number of, greater the number of valence electron greater the conductance, ये कॉन्सेप्ट है इन जनरल। और अभी हमने एक बात किया था यहाँ पर कि क्या है टेम्परेचर, अगर टेम्परेचर का क्या फर्क पड़ेगा तो टेंस डिक्रीजेस विद क्या, राइज इन टेम्परेचर। टेम्परेचर को बढ़ाने से Conductance कम हो जाया करता है, है ना, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का रेजिस्टेंस आपस में बढ़ जाएगा। आप ऐसा भी कह सकते हैं कि conductance resistance increase with decrease in temperature. तो ये Conductance की बात थी कि मेटालिक कंडक्टर में यहाँ क्या फर्क पड़ेगा, let us सी। कुछ इलेक्ट्रोलिटिक या आयोनिक कंडक्टर में Conductance में क्या फर्क पड़ेगा, क्या क्या फैक्टर हैं जो इसके conductivity में फर्क डाल देते हैं। क्या है नेचर ऑफ इलेक्ट्रोलाइट एडेड। देखिएगा इलेक्ट्रोलाइट दो तरह के हो सकते हैं, एक को कहा जाता है वीक इलेक्ट्रोलाइट और क्या हो सकता है स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, जो कंप्लीटली डिसोसिएट हो जाते हो पानी में डालने के बाद। जैसे NaCl हमने लिखा था अभी, तो NaCl, अगर NaCl का सोल्यूशन है तो पक्का है स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट होगा, क्योंकि NaCl क्या करेगा, NaCl strong electrolyte है क्योंकि ये पानी में जाने के बाद कंप्लीटली Na plus और Cl minus में डिसोसिएट हो जाएगा। लेकिन देखिएगा जो वीक इलेक्ट्रोलाइट है, तो वीक इलेक्ट्रोलाइट को मैं यहाँ पर लिखने की कोशिश करता हूँ। ये क्या होता है सर, जैसे मान लीजिए आपने ये पर CH3COOH रखा और अगर इसमें आप पानी डालते हैं तो ये क्या करता है सर, आप यहाँ पर इक्विलिब्रियम का साइन बनाते हैं और यहाँ पर आप लिखा करते हैं CH3CO- और यहाँ क्या बनेगा H+। तो कहने का मतलब क्या हुआ, यहाँ पर डबल हेडेड एरो बन रहा है और आपको पता होगा कि इसका डिसोसिएशन बहुत कम होता है, मैक्सिमम 5% हो सकता है। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि एसिटिक एसिड, वीक एसिड जितने भी होते हों, that is HCN, इसका मतलब जो सब्सटेंस डिसोसिएट कंप्लीटली नहीं होते हैं उनको वीक इलेक्ट्रोलाइट कहा जाता है। और स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट क्या होंगे, जो कंप्लीटली डिसोसिएट हो जाते हो, जैसे जो पानी में सोल्यूबल सॉल्ट हैं सारे के सारे स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट माने जाते हैं, जैसे NaCl, MgCl2, है ना। चलिए ठीक है, तो कहने का मतलब ये हुआ कि स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट का conductivity ज़्यादा होगी और वीक इलेक्ट्रोलाइट का conductivity कम होगी। आगे चलते हैं, size of ion produced and their solvation. Solvation का सिंपल मतलब आप समझने की कोशिश करिएगा, मैं इसको यहाँ पर बनाने की कोशिश करता हूँ। देखिएगा, जैसे मान लीजिए मैंने दे दिया आपको लिथियम और दे दिया मैंने सोडियम, तो देखिएगा जितना आयन छोटा होगा उतना आसानी से मूवमेंट करेगा। Smaller the size of ion greater the movement, तो ग्रेटर the conductivity. लेकिन यहाँ पर एक ट्विस्ट है, देखिएगा यहाँ पर Li छोटा होने के कारण इसका मूवमेंट ज़्यादा होना चाहिए, लेकिन इसका सॉल्वेशन ज़्यादा होता है। मतलब पानी के मॉलिक्यूल इसमें प्लस चार्ज जब आता है तो पानी के मॉलिक्यूल इसको चारों तरफ से घेर लेते हैं। कैसे घेरते हैं यार, याद करो आप लोग उन्हें पढ़ा था, लास्ट ईयर पढ़े थे हम लोग इसको। बोलो यार, चारों तरफ से पानी इसको घेर लेगा इस तरह से, यहाँ पर निगेटिव चार्ज पार्शियल आ जाएगा, तो लिथियम का आयन क्या करेगा, लिथियम का आयन चारों तरफ से पानी से घिर जाएगा। लेकिन सोडियम के केस में क्या होगा, तो सोडियम के केस में ये आयन बड़ा तो होता है, लेकिन यहाँ smaller the size of cation greater the polarising power, तो क्या हो जाएगा, ग्रेटर the solvation. यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर पानी के मॉलिक्यूल उसकी अपेक्षा इसमें कम चारों तरफ से घेरेंगे। यहाँ प्लस चार्ज है तो यहाँ पर निगेटिव वाला पोलराइजेशन हो जाएगा, यहाँ पर प्लस चार्ज आएगा, पार्शियल प्लस चार्ज आता है। ऑक्सीजन थोड़ा इलेक्ट्रोनिगेटिव होता है तो डेल्टा निगेटिव चार्ज यहाँ आता है और यहाँ डेल्टा पॉजिटिव हो जाता है, ऐसा हमने पढ़ा है, है ना। तो यहाँ पर क्या होगा, तो जितना छोटा आयन है उसका मोमेंट ज़्यादा होगा, ऐसा हम लोगों ने पढ़ा है। लेकिन इन दोनों में से कौन अच्छा कंडक्टर होगा, तो ये होगा, क्योंकि इसका सोडियम आयन का सॉल्वेशन कम होता है, पानी के मॉलिक्यूल चारों तरफ से घेरेंगे नहीं इसको, लेकिन इसको पानी के मॉलिक्यूल चारों तरफ से घेर लेंगे इतना बड़ा हो जाएगा, है तो छोटा बेचारा। जैसे आप समझिए लिथियम के बारे में आप गुड़ है समझिए, गुड़ समझते, चीनी गुड़ समझते हो, गुड़ बारिश के दिनों में गुड़ कैसा हो जाता है, एकदम से चिपचिपा हो जाता है, स्टिकी हो जाता है। अगर गुड़ को यहाँ डस्ट में फेंक दोगे आप तो क्या हो जाएगा, चारों तरफ से डस्ट के पार्टिकल उसमें चिपक जाएंगे, तो गुड़ छोटा सा है लेकिन कितना हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर पार्टिकल स्टिक हो गए हैं, है ना। तो देखिएगा, तो ये ज़्यादा स्टिकी नेचर का होता है, समझिए सॉल्वेशन ज़्यादा करता है, पानी के मॉलिक्यूल को अपने चारों तरफ बुला लेता है तो खुद साइज बड़ी हो जाती है। जब साइज बड़ी हो जाएगी तो इसका मूवमेंट कम होगा, ये ध्यान रखना है। और सोडियम थोड़ा इससे बड़ा होता है तो इसका चार्ज, जो पॉजिटिव चार्ज है वो इफेक्टिव कम होता है, तो पानी के मॉलिक्यूल वो चारों तरफ अपने कम अट्रैक्ट करता है। पोटेशियम का सॉल्वेशन और थोड़ा कम होता होगा। चलिए, तो ये तो बात हो गई कि nature of size of ion और their solvation के बारे में। आगे हम चलते हैं, that is nature of solvent. देखिएगा, polar solvent causes greater conductivity. अगर सॉल्ट को पानी में डिसॉल्व करेंगे तो उसका डिसोसिएशन अच्छे से हो पाएगा, लेकिन अगर किसी सॉल्ट को NaCl को आप एल्कोहल में डिजोल्व कर देते हैं C2H5OH, ये वही एल्कोहल जो लोग पीने में काम लगाते हैं, तो NaCl की सोलबिलिटी एल्कोहल में कम होती है और इसका डिसोसिएशन कम हो पाएगा। तो किसी पोलर सॉल्वेंट में जब NaCl घुलता है या कोई आयोनिक सब्सटेंस डिजोल्व होता है तो उसका डिसोसिएशन ज़्यादा होगा, तो नंबर ऑफ आयन ज़्यादा बनेंगे, और नंबर ऑफ आयन ज़्यादा होंगे तो उसका conductivity भी ज़्यादा होगी, है ना। चलिए ठीक है, आगे देखते हैं कंसंट्रेशन ऑफ इलेक्ट्रोलाइट है। Lower the concentration higher the conductivity. Concentration is universally proportional to conductivity. यहाँ पर लिख लेंगे, क्या सोचेंगे क्यों ऐसा हो रहा है, तो देखिएगा जब कभी हम बात करते हैं वीक इलेक्ट्रोलाइट की, तो पानी अगर ज़्यादा डाल देंगे तो वीक इलेक्ट्रोलाइट का डिसोसिएशन ज़्यादा हो जाता है। तो on dilution extent of dissociation for weak electrolyte increases. जब डिसोसिएशन ज़्यादा होगा तो आयन ज़्यादा बनेंगे, प्लस और माइनस आयन ज़्यादा बनेंगे, और आयन ज़्यादा बनेंगे तो ion are the carrier of current, तो आयन ज़्यादा बनेंगे तो ज़्यादा conductivity हो पाएगी। दूसरी बात, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के केस में क्या होता है, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के केस में डाइल्यूट करने से आयंस का रेजिस्टेंस कम हो जाता है, आपस में टकराते कम हैं, तो they got sufficient space to move, है ना। तो दोनों ही केस में कंसंट्रेशन को घटा देने से आपकी their conductivity increases. आगे चलते हैं, टेम्परेचर क्या होता है, तो टेम्परेचर के केस में कहा जाता है higher the temperature higher the conductivity, ध्यान रखेंगे, मतलब temperature is directly proportional to, यहाँ क्या लिख लीजिए सर, conductivity. ये देखिएगा यहाँ इन दोनों में यही एक डिफरेंस है, टेम्परेचर को बढ़ाने से मेटेलिक कंडक्टेंस कम हो जाता है, लेकिन टेम्परेचर को बढ़ाने से इलेक्ट्रिक कंडक्टेंस ज़्यादा हो जाता है। क्यों सर? क्योंकि यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी आयंस को मिल जाती है ज़्यादा और मूवमेंट कर पाते हैं, और यहाँ पर तो इलेक्ट्रॉन में आपस में रेजिस्टेंस हो जाता है। चलिए ठीक है, ये तो बात हो गई कि आयोनिक और इलेक्ट्रॉनिक कंडक्टेंस में क्या फ़र्क है और इनके फैक्टर कौन कौन से जो इनके अफेक्ट करते हैं। आगे चलते हैं, हम समझने की कोशिश करते हैं कि रेजिस्टेंस और कंडक्टेंस क्या होता है, रेजिस्टिविटी conductivity क्या होती है, और ये सब चीज़ें हम लोग मेटालिक कंडक्टर के लिए तो यूज़ करते हैं, लेकिन आयोनिक कंडक्टेंस में या आयोनिक कंडक्टर के लिए रेजिस्टेंस या रेजिस्टिविटी को कैसे मेजर करेंगे और कैसे उस कंसंट्रेशन को चेंज करने से किस तरह से इलेक्ट्रोलाइट के conductivity में फ़र्क पड़ जाएगा। हम लोग शुरू करते हैं कि कोई इलेक्ट्रोलिटिक सोल्यूशन कैसे conductivity शो करता है और किस तरह से कोई रेजिस्टिविटी शो करता है, उसके पहले हमको समझने की कोशिश करते हैं। जैसे अगर मैंने कोई मेटेलिक कंडक्टर लिया है, अगर यहाँ पर कोई मेटेलिक कंडक्टर लिया गया है, मेटेलिक कंडक्टर है ये, इसकी अगर उसकी लेंथ कितनी है, ये इसका लेंथ L है और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, अगर ये मेटल है और इस मेटल को बीच से काटा जाए इस तरह से, तो ये जो क्या कहलाएगा, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। तो देखिएगा इसको क्या कहेंगे, ये एरिया कहलाएगा, है ना, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ये वाला पार्ट कहलाएगा। चलिए समझने की कोशिश करते हैं।
रेजिस्टेंस के लिए क्या कहा गया है, हम लोगों ने पढ़ा है रेजिस्टेंस को आर से शो किया जाता है। तो ये करंट को कैसे शो करेगा, मैं मेटालिक कंडक्टर की बात कर रहा हूँ। तो आप देखेंगे ये कैसे शो करेगा कि resistance of any conductor is equal to क्या होता है, V upon I होता है, ऐसा हम लोगों ने पढ़ा है। इसको ओम्स लॉ के नाम से भी जाना जाता है, ऐसा हम लोगों ने फिजिक्स में पढ़ा होगा। और रेजिस्टेंस को एक और तरीके से शो कर सकते हैं कि रेजिस्टेंस को कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं। इसके अलावा लेंथ ऑफ वायर से कैसे होता है, yes, higher the length of wire higher the resistance R। हम लोगों ने ये भी पढ़ा है कि एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, जितना ठीक एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ज़्यादा होगा उसका रेजिस्टेंस उतना कम होगा। चलिए इसी को अगर मैं और सिंपलीफाई करके लिखता हूँ तो क्या हो जाएगा, are is proportionality constant को हटा करके यहाँ पर मैं इक्वल टू लगाता हूँ, यहाँ का लगा देंगे रो एल अपान ए। तो देखेंगे यहाँ पर क्या है, तो यहाँ पर सबका मतलब है लिख लेते हैं कि आर क्या है और एल क्या है, ए क्या है और रो क्या है। तो आर क्या है भाई, are is resistance, L क्या है, लेंथ ऑफ वायर है, यस, और ए क्या है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। और हमें क्या मिलेगा यहाँ रो, इसको पढ़ते हैं रो, RHO rho, Greek word है, रो कहते हैं इसको। रो का मतलब होता है रजिस्टिविटी। तो ये तो बात हो गई कि क्या हो गया, आर एल में क्या रिलेशन है। मैं इसी को किसी सोल्यूशन के लिए लेता हूं तो क्या हो जाएगा, देखिएगा यहाँ पर मैंने दो इलेक्ट्रोड ले लिए हैं, दो इलेक्ट्रोड मैंने लिए भाई, चलिए कैसे लिए, दो इलेक्ट्रोड मैंने लिए और दो इलेक्ट्रोड इस तरह से हैं। आप देखिएगा ये इलेक्ट्रोड एक स्ट्रिप की तरह है, पट्टी की तरह है, और इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना है, ए है, है ना, और इनके बीच का डिस्टेंस कितना है, इनके बीच का डिस्टेंस को क्या मान लेते हैं यार, ये एल मान लेते हैं। तो देखिएगा अगर इसका रेजिस्टेंस निकालना है, किसी सोल्यूशन का रेजिस्टेंस निकालना है तो क्या हो जाएगा, किसी इलेक्ट्रोलाइटिक सोल्यूशन के लिए निकालना है तो क्या हो जाएगा, तब इसी फार्मूले को हम लोग यहाँ लिख लेते हैं कि R is equal to क्या हो जाएगा, रो, रो माने क्या होता है, रेजिस्टिविटी L अपान A। फिर से देखिएगा ऐसा रेजिस्टेंस क्या होगा, तो रेजिस्टेंस क्या होगा कि resistivity of a cell whose दोनों इलेक्ट्रोड के बीच का डिस्टेंस L हो और उन इलेक्ट्रोड का एरिया क्रॉस सेक्शन A हो, A metre square या A centimetre square, तो ऐसी को क्या कहेंगे, रेजिस्टेंस कहेंगे। अब आपसे बात किया जाए यूनिट ऑफ रेजिस्टेंस, ऐसा हम लोगों ने पढ़ा है कि यूनिट ऑफ रेजिस्टेंस क्या होती है, that is OHM। इसको सिंबल के फॉर्म में इस तरह से लिखा जाता है, ओम का सिंबल ये हुआ करता है। चलिए आगे चलते हैं, यहाँ बात करते हैं P, resistivity.
रेजिस्टिविटी की बात करते हैं, इसको स्पेसिफिक रेजिस्टेंस भी कहते हैं। रो क्या होता है, तो रो is equal to क्या लिखेंगे आप बताइए, रो is equal to क्या हो जाएगा, यस RA upon L। फिर से देखिए ए को इधर लाएंगे तो ऊपर आ जाएगा RA upon L, और इसकी यूनिट क्या होगी, यूनिट ऑफ रेजिस्टिविटी, are की यूनिट होती है ओम, और इसकी यूनिट क्या हो जाएगी भाई, यस मीटर स्क्वायर। ऐसा यूनिट की मैं बात कर रहा हूँ। एल की यूनिट क्या होगी, मीटर, मीटर से मीटर कट जाएगा, आपकी यूनिट क्या होगी, ओम मीटर। आप इसको लिख सकते हैं ओम मीटर। तो ohm metre is the SI unit of resistivity. ये तो बात हो गई रेजिस्टेंस की, किसी इलेक्ट्रोलाइटिक सोल्यूशन का रेजिस्टेंस निकालने के लिए फार्मूला हुआ, और रेजिस्टिविटी के लिए हम लोग ये अप्लाई कर सकते हैं, इसमें से कोई क्वांटिटी दी हो तो निकाल सकते हैं। ऐसे ही एक और टर्म यूज करते हैं हम लोग, कंडक्टेंस। कंडक्टेंस क्या होता है, रेजिस्टेंस माने होता है किसी चीज को रेजिस्ट करना, means obstacle to flow of, obstacle of flow of current is called resistance. लेकिन कंडक्टेंस क्या होता है, ease of flow of electricity is called conductance. Conductance का जो सिंबल होता है उसको कैपिटल जी से शो किया जाता है, और कंडक्टेंस को क्या कहते हैं, तो conductance that is G is reciprocal of resistance. G is conductance is considered as reciprocal of resistance. और इसकी यूनिट क्या होती है, यूनिट ऑफ कंडक्टेंस, कंडक्टेंस की यूनिट होती है सीमेंस। कैपिटल लेटर में इसको एस लिखा जाता है, इसको सीमेंस कहते हैं। चलिए वैसे ही conductivity के लिए भी हम वर्ड यूज करते हैं, एक और डेफिनेशन हम जो पॉपुलरली यूज करते हैं। conductivity क्या है, तो conductivity is very very important, take care. Conductivity को कप्पा कहा जाता है, इसको कैसे पढ़ते हैं, है ना, इसको ध्यान रखेंगे, इसको कप्पा कहा जाता है। कप्पा क्या होता है देखिएगा, कप्पा is, तो यहाँ पर लिखेंगे कप्पा, कप्पा के की तरह लिखा जाता है, है ना, और कप्पा is equal to क्या होता है, इनवर्स ऑफ रेजिस्टिविटी। इसी में से हम इसको और क्या लिख सकते हैं, 1 upon rho, rho is equal to और क्या लिख सकते हैं, rho equal to R A upon L। तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ, क्या लिखता हूँ, 1 RA और अपान क्या हो जाएगा, इंटू यहाँ पर एल हो जाएगा। यस, तो चलिए आपको एक और मिल गया एल अपान RA। इसको मैं और सिंपलीफाई करके क्या लिख सकता हूँ, 1 अपान are को क्या लिख सकता हूँ, 1 अपान are को मैं लिख सकता हूँ जी। देखिए 1 अपान are को क्या लिख सकता हूँ, 1 अपान are को जी लिख सकता हूँ, है ना। इस क्वांटिटी को हटा करके, इस क्वांटिटी को हटाकर मैं क्या लिख सकता हूँ, जी लिख सकता हूँ। 1 upon R is equal to G लिख लेता हूँ, और एल अपान ए को cell constant कहते हैं, इसको जी स्टार से शो कर सकते हैं। cell constant क्या होता है सर, cell constant को L अपान A कहा जाता है और cell constant का जी स्टार लिखा जाता है। cell constant क्या है देखिएगा, cell constant के यूज क्या हैं। अगर किसी सॉलिड का रेजिस्टेंस निकालना है, किसी सॉलिड का रेजिस्टेंस निकालना है तो उसका वायर का लेंथ ऑफ वायर और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन पता हो तो, और उसकी specific resistance that is resistivity पता हो तो रेजिस्टेंस निकाल लेंगे। लेकिन किसी सोल्यूशन का रेजिस्टेंस निकालने के लिए हमें क्या चाहिए, उसका सोल्यूशन का लेंथ कैसे निकालेंगे, यस, और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। तो यहाँ से ये तो कर सकते हैं, लेकिन आपको दिक्कत कहाँ आएगी, इसको आप व्हीट स्टोन ब्रिज में कनेक्ट कैसे करेंगे। दो प्रॉब्लम आती है किसी सोल्यूशन का रेजिस्टेंस निकालने में, मुझे दो तरह की प्रॉब्लम फेस करते हैं। कैसा, पहला, अगर आप इसमें डीसी करंट पास करते हैं तो इसका डिसोसिएशन या एसोसिएशन हो जाएगा, है ना, केमिकल चेंज हो जाएगा, तो हमें इसका एग्जैक्ट रेजिस्टेंस नहीं मिलेगा। दूसरा, इसको किसी में कनेक्ट कैसे करेंगे, वायर के थ्रू। अगर आप वायर लगाएंगे तो वायर भी इन्वॉल्व हो जाएगा केमिकल रिएक्शन में, तो वायर के थ्रू कनेक्ट करते हैं तब यहाँ प्रॉब्लम आएगी। तो क्या करते हैं, तो इसके लिए कि इसको कनेक्ट कैसे किया जाए, इस तरह से हम आप यहाँ पर देखिए, ये डायग्राम में आपको नीचे यहाँ दिख रहा होगा, इस तरह के conductivity सेल यूज किए जाते हैं। conductivity सेल में L और A की वैल्यू फिक्स होती है, मतलब उसका वैल्यू मेजर्ड होता है। आजकल मार्केट में इस तरह के सेल मिलते हैं। तो हम क्या करते हैं, जिस सोल्यूशन का रेजिस्टेंस निकालना है या रेजिस्टिविटी निकालनी है, उसके लिए मुझे क्या चाहिए, A और L चाहिए, यस, L या A चाहिए रेजिस्टेंस निकालने के लिए। तो जिस सोल्यूशन का रेजिस्टेंस निकालना है उसमें L और A की वैल्यू इस cell constant में फिक्स होती है, बस उसकी वैल्यू को यहाँ पर कैलकुलेट किए और आंसर रेजिस्टेंस का आ गया। चलिए, ये तो बात हो गई कि किसी सोल्यूशन का रेजिस्टेंस निकालने के लिए हमें क्या चाहिए, cell constant की वैल्यू को हम यूज करते हैं, और cell constant की वैल्यू इन सब के सेल्स का ई वैल्यू दिया रहता है। अच्छा, तो cell constant को जी स्टार से शो किया जाएगा। इसकी यूनिट आप डिफाइन कर लीजिएगा, इसकी यूनिट होती है मीटर, इसकी यूनिट होती है मीटर स्क्वायर, तो यहाँ क्या हो जाएगा, पर मीटर। अच्छा, एक और बात देखिएगा, अगर जी स्टार है तो मैंने यहाँ क्या लिखा है, यहाँ पर जी स्टार लिख दिया। फिर से देखिएगा, मैंने आर की जगह 1 अपान आर की जगह क्या लिख दिया, जी लिख दिया, क्योंकि रेसिप्रोकल है। और जी स्टार क्यों लिखा है, L upon A, L upon A को length upon area, that is called the cell constant. अच्छा, और एक बात है, मैं बात कर रहा था कप्पा की यूनिट क्या होगी। देखिएगा 1 अपान आर, जी को किससे नापते हैं, kappa equal to G into G, तो ध्यान रखेंगे इसकी यूनिट होती है सीमेंस, याद रखेंगे। और जी स्टार की यूनिट क्या होगी, तो जी स्टार की यूनिट क्या होगी, देखिए इसकी यूनिट होती है मीटर और इसकी यूनिट होती है मीटर स्क्वायर। इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, पर मीटर आएगा। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, सीमेंस पर मीटर। तो देखिएगा इसकी यूनिट क्या हो जाएगी, सीमेंस पर मीटर। ये ध्यान रखेंगे, यहाँ से मैंने निकाला है सीमेंस किसके लिए है, Conductance के लिए, रेजिस्टेंस का रेसिप्रोकल is conductance, और यहाँ पर क्या है, ये cell constant है, पर मीटर आएगा एल अपान ए, तो इसकी वैल्यू यहाँ पर दिया रहेगा सेल। अच्छा, यहाँ पर एक और चीज मैं हिंट करूंगा, यूनिट ऑफ Conductance को और क्या लिख सकते हैं, देखिएगा सीमेंस तो इसकी ऐसा यूनिट होती है। इसके अलावा आप और क्या लिख सकते हैं, देखिएगा Conductance को 1/R को क्या लिखेंगे यार, देखिए तो 1/R की यूनिट क्या होती है, ओम होती है, यस। तो आप इसकी यूनिट को क्या लिख सकते हैं, यस, ओम इनवर्स। ऊपर आ जाएगा तो क्या जाएगा, ओम इनवर्स। और एक बात है, आर की यूनिट क्या होती है, आर की यूनिट होती है 1/OHM, ओम भी कहते हैं, बिल्कुल। तो आप क्या लिख सकते हैं, ओम इनवर्स। ध्यान से देखिएगा, ये सब यूनिट ऑफ Conductance चल रहा है। और एक मजे की बात है, ओम का उल्टा क्या होता है, ध्यान से देखिएगा, ओम का उल्टा होता है MHO, मो भी कहते हैं। तो यूनिट ऑफ Conductance इस तरह से लिखा हुआ बुक में कहीं नहीं मिलेगा आपको। सीमेंस इसकी SI unit है। पर ओम, पर ओम क्यों हुआ तो आप समझ गए होंगे। पर ओम ऐसे भी लिखा हुआ था सिंबल के फॉर्म में, या ऐसा लिखा रहेगा, या MHO इसका उल्टा मोह भी कहते हैं। ये क्या होता है, ये Conductance होता है 1/R। तो चलिए, तो दो फार्मूले हमें जो मिले हैं इसको ध्यान रखेंगे। पहला फार्मूला कौन सा ध्यान रखेंगे, ये फार्मूला वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखेंगे। R is equal to rho L upon A। अब इसमें ध्यान रखना है, क्या ध्यान रखना है कि rho is resistivity, L is length, A is area of cross section। और resistivity क्या है, RA upon L। ये भी एक इंपॉर्टेंट फार्मूला है, बार बार आप यूज करेंगे, है ना, और एक दूसरे के कन्वर्जन में यूज आएगा। इसकी यूनिट का भी ध्यान रखेंगे। G का रिलेशन क्या होता है, 1/R। देखिए तो conductance is reciprocal of resistance और conductivity is the reciprocal of resistivity। चलिए ठीक है, ये तो बात करते हैं इसकी। अब आगे चलते हैं, किसी आयोनिक सोल्यूशन के लिए ये हमने जो निकाला है, आयोनिक सोल्यूशन के लिए Conductivity क्या होती है, conductance of a solution having 1 unit volume, cross section of electrode कितने हो, 1 मीटर स्क्वायर या 1 सेंटीमीटर स्क्वायर, और लेंथ कितनी हो, 1 मीटर होती हो, उसको क्या कहा जाएगा, उसका Conductivity कहा जाएगा। लेकिन अगर मैं कंसंट्रेशन को चेंज कर दूं तो उसके Conductivity में फर्क पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा, पड़ेगा। तो कंसंट्रेशन को चेंज करने से किसी सोल्यूशन के, आयोनिक सोल्यूशन के Conductivity में क्या फर्क पड़ता है, उसको हम डिफाइन करते हैं molar conductivity से। चलिए समझने की कोशिश करते हैं। चलिए समझते हैं molar conductivity क्या होती है। The conductance of a solution which consists of 1 mole of electrolyte in V volume, मतलब उसका वॉल्यूम कितना भी ज़्यादा क्यों ना हो सकता हो, लेकिन उसमें 1 मोल ऑफ इलेक्ट्रोलाइट रहेंगे। ऐसा एक डब्बा, ये एक डब्बा है, एक सोल्यूशन है जिसमें इसका वॉल्यूम तो कुछ कम ज़्यादा हो सकता, जितना भी V volume में, इसमें 1 मोल ऑफ किसी सोल्यूशन में 1 मोल ऑफ इलेक्ट्रोलाइट हो and it has volume in volume V, मतलब उसका वॉल्यूम V है, V माने वेरिएबल है, कुछ भी हो सकता है, और उसका नंबर ऑफ मोल इलेक्ट्रोलाइट कितने रहेंगे, 1 मोल इलेक्ट्रोलाइट रहेंगे, उसको क्या कहा जाएगा, उसको कहा जाता है molar conductivity. The conductance of a solution consist of 1 mole of electrolyte in volume V। इसको लिख लेंगे, फिर से ध्यान रखेंगे। तो molar conductivity को हम क्या डिफाइन करते हैं कि molar conductivity conductivity के बराबर ही होती है, बट कंसंट्रेशन भी अफेक्ट करता है। तो molar conductivity का सिंबल है लैम्डा एम, इसको लैम्डा कहते हैं, ध्यान रखेंगे, इसको LAMBDA lambda कहते हैं। ये भी लैम्डा है और ये भी लैम्डा है, देखिएगा इसको भी हम लोग लैम्डा कहते हैं, अगर आपने पढ़ा है, इसको भी लैम्डा कहते हैं। ये जो कैपिटल लेटर होगा, ये लैम्डा है, ये भी लैम्डा है, फिर कौन सा लिखा जाए, देखिएगा ये जो लैम्डा है कैपिटल लेटर का लैम्डा है, जैसे हम लोग अल्फाबेट में यूज करते हैं ना, ये कैपिटल ए बी सी, ये कैपिटल लेटर है और small letter A B C ऐसे लिखा करते हैं। इस तरह से ये है ना, ये ग्रीक वर्ड है और ये लैम्डा कैपिटल लेटर है और ये स्मॉल लेटर है। चलिए आगे देखते हैं। तो लैम्डा इक्वल टू क्या होगा, कप्पा अपान सी होगा। ये क्या है सर, conductivity अपान कंसंट्रेशन लिख लेंगे यहाँ पर, है ना। यूनिट क्या होगी, ध्यान से देखिएगा, molar conductivity यूनिट क्या होगी, कप्पा की यूनिट क्या होती है, कप्पा की यूनिट होती है सीमेंस पर मीटर, अभी हमने डिजाइड किया था। और इसका यूनिट क्या होता है, मोल पर, चूंकि ऐसा यूनिट की बात करते हैं तो क्यूबिक मीटर हो जाएगा। फिर यूनिट क्या होगी, यूनिट ऑफ लैम्डा एम, इस केस में क्या होगी, ध्यान से देखिएगा, सीमेंस तो होगा ही, यस, और मीटर स्क्वायर के ऊपर लाइन क्या हो जाएगा, मीटर स्क्वायर हो जाएगा, ये मीटर से कट जाएगा, यहाँ क्या बचेगा सर, यस पर मोल। ये हो गया किसका, यूनिट ऑफ लैम्डा एम। कब, जब कप्पा सीमेंस मीटर में दिया हो और कंसंट्रेशन मोल पर क्यूबिक मीटर में दिया हो तो आप इस यूनिट को यूज कर सकते हैं। लेकिन देखिएगा हम लोग डे टू डे लाइफ में कंसंट्रेशन को क्यूबिक मीटर में एक्सप्रेस नहीं करते हैं, मोल पर लीटर में एक्सप्रेस करते हैं, है ना। तो कैसे इसको एक्सप्रेस किया जाएगा, आपको याद होगा शायद कि 1 ml is equal to क्या होता है, 1 ml is equal to होता है 1 क्यूबिक सेंटीमीटर। आपको याद होगा इसी को 1 cc भी कहा जाता है, 1 क्यूबिक सेंटीमीटर। 1 ml का मतलब क्या होता है, एक इतना बड़ा बॉक्स है, है ना, जिसकी लेंथ ब्रेड्थ और हाइट कितनी है, 1 × 1 × 1 है, इसमें 1 ml पानी आएगा या 1 ml कोई लिक्विड आएगा। तो सर क्या है, 1 ml equal to 1 cubic centimetre, तो 1000 ml is equal to क्या हो जाएगा, 1000 क्यूबिक सेंटीमीटर। अगर लैम्डा एम के लिए एक और यूनिट डिराइव करते हैं, kappa is equal to, kappa अगर सीमेंस पर सेंटीमीटर में हो, है ना, सीमेंस पर सेंटीमीटर में हो, और क्या हो सकता है सर, ये हो गया इसकी यूनिट। और कंसंट्रेशन किस में हो, कंसंट्रेशन दिया हो किस में, मोल पर लीटर दिया हो तब क्या करेंगे भाई, देखिएगा लीटर दिया है तो इसको ml में चेंज कर दें, और ऐसे कंडीशन में क्या करेंगे सर, यस, तब यहाँ पर इसका 1000 से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो सर ये क्या हो जाएगा, तब ये हो जाएगा molar conductivity का फार्मूला क्या बन गया, तो यहाँ पर molar conductivity का फार्मूला क्या बन गया, कप्पा इंटू 1000 अपान सी। देखिएगा कप्पा की यूनिट अगर सीमेंस पर सेंटीमीटर में दिया हो और कंसंट्रेशन मोल पर लीटर में दिया हो तो ये वाला फार्मूला बन जाएगा। सर आपने कैसे बना दिया, अरे यार पर लीटर को 1 लीटर को मैंने सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर दिया। ऐसा हमने पढ़ा है कि 1000 ml equal to 1000 cubic centimetre, ये L ऊपर आएगा तो ऐसे मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा, अब यहाँ पर ध्यान रखना है कि molar conductivity की यूनिट क्या होगी, यूनिट ऑफ लैम्डा एम क्या होगा, देखो तो यस यस बताओ, सीमेंस पर सेंटीमीटर स्क्वायर कट जाएगा, क्या होगा सीमेंस सेंटीमीटर स्क्वायर पर मोल। तो इसको ऐसे ना लिख करके आप सिंपल भाषा में क्या लिखेंगे, lambda m is equal to क्या हो जाएगा, बोलो यार, यस कप्पा इंटू 1000 अपान सी। अब ये ध्यान रखना है, क्या ध्यान रखना है सर, आपको ध्यान ये रखना है कि कप्पा इन कब होना चाहिए, कप्पा इन सीमेंस पर सेंटीमीटर और कंसंट्रेशन, मोलर कंसंट्रेशन किसमें होना चाहिए भाई, यस बिल्कुल मोल पर लीटर में होना चाहिए। अगर ऐसा है तो इसकी यूनिट क्या आएगी, तब कप्पा की यूनिट ये आएगी, ध्यान रखेंगे कप्पा की यूनिट क्या आएगी, पर मोल होगा, है ना, ये मोल। अच्छा एक और यहाँ पर यूज करते हैं कौन सा, molar conductivity can also be written as कब, कप्पा, कप्पा किसमें दिया हो, कप्पा दिया हो सीमेंस पर मीटर में दिया हो मान लीजिए, है ना, और कंसंट्रेशन किस में दिया हो, कंसंट्रेशन तो सबसे कॉमन क्या होता है यार बताओ तो, मोल पर लीटर। अब देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा यूनिट, ये यूनिट सेम होनी चाहिए, मतलब लेंथ की यूनिट वॉल्यूम की यूनिट सेम होनी चाहिए, है ना। वॉल्यूम को लेंथ की यूनिट से निकाला जाता है, length into breadth into height. अब क्या करेंगे, इसको कन्वर्ट करना है क्यूबिक मीटर में, तो यहाँ नीचे 1000 से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब यहाँ पर यूनिट क्या हो जाएगी, यूनिट ऑफ molar conductivity यहाँ क्या आएगी, यह सोचिए सीमेंस ये मीटर है, यहाँ पर क्या हो जाएगा सर, देखिएगा यहाँ पर ये हो जाएगा लीटर और क्या हो जाएगा क्यूबिक मीटर। इसको आप सॉल्व करेंगे तो आंसर क्या आएगा, यस मीटर स्क्वायर, और यहाँ क्या हो जाएगा पर मोल। तो ध्यान रखेंगे, क्या ध्यान रखेंगे सर, ये तीनों चीज़ें आपको अच्छे से ध्यान रखने, तीनों फार्मूले सबसे ज़्यादा यूज होते हैं। अगर molar conductivity निकालना है, अगर ये सेंटीमीटर पर सीमेंस पर मीटर में है और ये है तो इसका आंसर किस में आएगा, इस यूनिट में आएगा, ध्यान रखना है। अगर ये इस यूनिट में है तो इस तरह से आगे आप सॉल्व करेंगे इस क्वेश्चंस को, है ना। तो चलिए ठीक है, इन तीनों फार्मूलाज को अच्छे से ध्यान रखेंगे और इसके बेस पर न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। चलिए इससे रिलेटेड कुछ और क्वेश्चन यहाँ पर सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। अगले क्लास में हम लोग समझने की कोशिश करेंगे कि अगर किसी सोल्यूशन को डाइल्यूट करते हैं तो उसके molar conductivity पर क्या फ़र्क पड़ेगा। ये मिलते हैं अगले क्लास में। Thank you.